हेलो बच्चों, कैसे हो आप सारे? तो लास्ट वीडियो में हमने जो डिस्कस किया था वो क्या था, क्लासिफिकेशन ऑफ द पॉलीमराइजेशन, कि हमारे पास जो एडिशन रिएक्शन है या उसको चेन ग्रोथ भी बोलते हैं, उनके बारे में हम ऑलरेडी डिस्कस कर चुके थे। एंड उसके बाद जो हमने डिस्कस किया था कि फ्री रेडिकल मैकेनिज्म, कि फ्री रेडिकल जो मैकेनिज्म है उसके थ्रू जो एक रिएक्शन है, एक मैकेनिज्म है, उसमें थ्री स्टेप्स होते हैं। उन थ्री स्टेप्स को हमने लास्ट वीडियो में डिस्कस कर चुके थे। थ्री स्टेप्स क्या थे? Initiation, propagation and termination. Three steps होते हैं किसी भी एडिशन रिएक्शंस होती है उनके लिए, एडिशन या चेन ग्रोथ। तो इनके बारे में हम ऑलरेडी डिस्कस कर चुके हैं। अब जो प्रेजेंट जो वीडियो है इसमें हम जो डिस्कस करने वाले हैं वो कुछ एडिशन, जो एडिशन या स्टेप ग्रोथ पॉलीमराइजेशन पॉलीमर्स की कुछ एग्जाम्पल्स हैं, उनके बारे में हम डिस्कस करेंगे एंड उनके बारे में जानेंगे कि वो कहाँ यूटिलाइज होते हैं, क्या उनके बेनिफिट्स हैं, किस तरीके से वो प्रिपेयर होते हैं, कि प्रिपरेशन क्या है, कि हमारे पास जो एडिशन पॉलीमराइजेशन है उसको हम प्रिपेयर किस तरीके से करते हैं। Okay, let's go. What are the polymers, what are the addition chain reaction. Okay, let's go in details. तो हम पढ़ रहे थे preparation of some important addition polymers. तो फर्स्ट हम जो इसके बारे में पढ़ेंगे वो है Polythene. Polythene, ठीक है। जो Polythene है ये भी हमारे टू टाइप्स का होता है। कितने टाइप्स का होता है? टू टाइप्स का। टू टाइप्स में कौन कौन से हैं? एक है low density, low density polythene. अब आपको पता है कि लो डेंसिटी Polythene जो हमारा ऑब्टेन होता है वो ऑब्टेन होता है इथीन को हम क्या करेंगे, हाई प्रेशर पे, high pressure around 1000 to 2000 atmospheric, ठीक है। और इसको हम अराउंड 100 यानी 350 केल्विन से लेके 570 केल्विन तक हम क्या करेंगे, इसको हीट करेंगे। इतना हम प्रेशर लेंगे, क्या लेंगे, इतना प्रेशर लेंगे और इतना टेम्परेचर लेंगे। क्लियर? इतना हम टेम्परेचर लेंगे तो इनके साथ हम इसको हीट अप करेंगे और कुछ हम अमाउंट लेंगे ऑक्सीजन का या फिर हमारे परऑक्साइड, परऑक्साइड ऑक्सीजन या ऑक्साइड या परऑक्साइड्स, वो इंडिकेटर्स की तरह काम करेंगे या फिर वो कैटलिस्ट की तरह हम कह सकते हैं, कैटलिस्ट की तरह वर्क करेंगे। क्लियर?
जो ये ऑब्टेन होते हैं, ये ऑब्टेन होते हैं कि फ्री रेडिकल मैकेनिज्म के थ्रू, फ्री रेडिकल मैकेनिज्म के थ्रू, ठीक है, क्योंकि यहाँ फ्री रेडिकल जो मैकेनिज्म है उसमें से हाइड्रोजन एटम्स क्या होगा, एब्स्ट्रैक्ट हो जाएगा और वो हाईली ब्रांच स्ट्रक्चर हमें मिल जाएगा। क्लियर। जो लो डेंसिटी Polythene होता है, लो डेंसिटी Polythene होता है, उसकी इंपॉर्टेंस क्या है, वो केमिकली इनर्ट होता है। क्या होता है, केमिकली इनर्ट होता है, फ्लेक्सिबल होता है, इनर्ट होता है बट फ्लेक्सिबल होता है। आप देखो जो हल्की पन्नी होती है वो क्या होती है, बहुत ज्यादा, अ, फ्लेक्सिबल होती है और poor conductor of, poor conductor of electricity, ठीक है, क्लियर। तो इसी वजह से ये मोस्टली यूज किया जाता है इंसुलेटर्स की तरह, इंसुलेटर की तरह यूज किया जाता है। क्लियर। जिस वायर्स वगैरह के ऊपर आपने, या फिर स्क्वीज बोतल्स, स्क्वीज बोतल देखेंगे आपने, जिनको हम स्क्वीज करते हैं, दबाते हैं, उस टाइप की बोतल्स, या फिर टॉयज में, टॉयज में हम इसको यूज कर सकते हैं, या फिर फ्लेक्सिबल पाइप्स में, फ्लेक्सिबल पाइप्स में हम इसको प्रिपेयर करते हैं। ओके, इसका सिंपल मेथड क्या है, C H two double bond C H two, ये आपके पास क्या है, इथीन का फॉर्मूला है। किसका फॉर्मूला, इथीन का। ये हमारे एन नंबर्स ऑफ इथीन है, कितने हैं, एन नंबर्स, अनलिमिटेड है। क्या कंडीशन थी, हाई प्रेशर, कितना प्रेशर था, 1000 टू 2000 एटमॉस्फेरिक। टेम्परेचर कितना था, 350 टू 570 केल्विन। क्लियर। और परऑक्साइड्स थे, ठीक है, वो कैटलिस्ट की तरह काम करते। तो प्रोडक्ट क्या मिला हमारे पास, C H two single bond C H two और एन क्यू। ये इसका मतलब जो ये ब्रैकेट है और ब्रैकेट के साथ ये सिंबल है, इसका मतलब होता है कि ये जो चेन है इसी टाइप की सेम चेन ये इस डायरेक्शन में भी, भी प्रेजेंट है और इस डायरेक्शन में भी प्रेजेंट है। तो ये एक सिंगल मॉलिक्यूल है, इसी वजह से इसको क्या बोला जाता है, Polythene. पॉली मतलब मैनी, और किसका प्रोडक्ट है, इथीन का, तो इस वजह से इसको क्या बोला जाता है, Polythene. तो अभी हमने पढ़ा है लो डेंसिटी Polythene के बारे में। अब दूसरा जो टाइप है वो कौन सा है, इसका हाई डेंसिटी, Polythene क्या है? High density polythene. अभी लो तो हमने आपको समझा दिया, हाई डेंसिटी Polythene क्या है, नेम इंडिकेट कर रहा है हाई डेंसिटी, ठीक है। यहाँ पे क्या होगा कि इसी तरीके से हम इसको रिएक्ट कराएँगे, ये जस्ट इसके अपोजिट है, इसी तरीके से हम इसको प्रिपेयर करते हैं, बट यहाँ पे जो प्रेशर होगा वो बहुत लो होगा। प्रेशर क्या होगा? Six to seven atmospheric pressure होगा। क्लियर। जो टेम्परेचर होगा three three, three kelvin to three forty three kelvin, बस इतना ही रखेंगे, ज्यादा टेम्परेचर नहीं रखेंगे, इतना टेम्परेचर हम उसको यूटिलाइज किया जाता है। बट एक इंपॉर्टेंट चीज क्या है, यहाँ पे जिगलर नाटा कैटलिस्ट है, जिगलर नाटा कैटलिस्ट। अब ये जिगलर नाटा कैटलिस्ट ये क्या होता है, और ये इंपॉर्टेंट है, ये एक्चुअली में टाइटेनियम टेट्राक्लोराइड है, सी सी एल फोर, ठीक, क्या है? टाइटेनियम टेट्राक्लोराइड। क्लियर। तो ये जो यूटिलाइज होता है ये बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट होता है, इसकी वजह से जो आपके हाई डेंसिटी Polythene है वो प्रिपेयर्ड होते हैं। क्लियर। ये मोस्टली, अब इसकी जब हम प्रॉपर्टीज की बात करें, प्रॉपर्टीज की बात करें तो क्या होता है, ये भी उसी की तरह कैसा होता है, जब बहुत ज्यादा क्लोज पैकिंग हो रही है, हार्ड है, तो क्या होगी, इसकी क्लोज पैकिंग होगी, क्लोज पैकिंग होगी तो क्या होगा, ये भी इनर्ट ही रहेगा, बट केमिकली क्या होगा, ये केमिकली मोर टफ होगा, टफ, ठीक है। और साथ में क्या होगा, टफ है तो क्या होगा, हार्ड भी होगा, और हार्ड है तो इस वजह से मैन्युफैक्चरिंग किसकी की जाती है, इसकी वजह से इसी की बकेट्स, ठीक है, बकेट्स होती हैं उनको यूज किया जाता है, उनमें यूज किया जाता है, डस्टबिन्स में यूज किया जाता है, ठीक है, डस्टबिन्स बनाने के लिए, या फिर बोटल्स, जो हार्ड बोटल्स होती हैं उनको बनाने के लिए, पाइप्स होती हैं, हार्ड पाइप्स होती हैं आपने, वो पाइप्स यूज उनमें बनाने के लिए इसको यूटिलाइज किया जाता है। इसकी प्रिपरेशन क्या है, प्रिपरेशन जस्ट लास्ट हमने प्रिपेयर किया था C H two double one C H two, उसके अकॉर्डिंग हम इसको क्या कर सकते हैं, इजीली प्रिपेयर्ड कर सकते हैं। Clear students. नेक्स्ट है, एक तो हमने पढ़ लिया Polythene के बारे में, एक दूसरा हम एडिशन एग्जांपल पढ़ रहे हैं पॉलीटेट्राफ्लोरोइथेन, पॉली टेट्रा फ्लोरो इथेन, ये पूरा नाम है पॉलीटेट्राफ्लोरोइथेन, ये सेकंड एग्जांपल है। इसको सिंपली बोल देते हैं Teflon. ये नाम सुना होगा आपने, ये थोड़ा मुश्किल होता है आप, आपको। Teflon, Teflon में क्या होता है, इसको जो पॉलीटेट्राफ्लोरोइथेन है इसको हम क्या करते हैं, हीट करते हैं, ठीक है। जब हीट करते हैं तो हमें क्या ऑब्टेन होता है, Teflon हीट ऑब्टेन होता है। ये भी किसकी तरह, किसकी वजह से होते हैं, आपके फ्री रेडिकल मैकेनिज्म के थ्रू होता है। बट यहाँ पे जो हम यूटिलाइज करेंगे वो हाई प्रेशर होगा, हाई प्रेशर होगा और साथ में क्या होगा, हमारे पास पर सल्फाइड होंगे, पर सल्फेट यूज होगा एज ए कैटलिस्ट, ठीक है। इसकी वजह से इसको यूटिलाइज किया जाता है। अब इसको बनाते कैसे हैं, जैसे मान लो सी एफ टू, ये क्या है, टेट्रा फ्लोरो इथेन है, ठीक है, double bond C F two, ठीक है। ये एन नंबर्स हमारे पास क्या है, टेट्राफ्लोरोइथेन। किस चीज का फॉर्मूला है, टेट्राफ्लोरोइथेन का फॉर्मूला है। इसको आप कंबाइन करो, कैटलिस्ट यूज करोगे, साथ में हाई प्रेशर यूज करोगे, ठीक है, हाई प्रेशर यूज करोगे तो <clears throat> अराउंड इसको जो टेम्परेचर होता है 300 डिग्री सेल्सियस से अबव होता है। क्लियर? ठीक है, बनाएगा C F two single bond C F two, उसी की तरह सेम कॉपी है किसकी, Polythene की, बस फॉर्मूला क्या हो गया सी एफ टू, वहां क्या था C H two C H two, यहाँ क्या है C F two C F two. तो ये क्या हो गया, आपको क्या मिल गया, Teflon मिल गया। जो Teflon होता है वो इनर्ट होता है। अब इसकी प्रॉपर्टीज की बात करें तो वो कैसा होता है, इनर्ट होता है और रेजिस्टेंस होता है, रेजिस्टेंस, रेजिस्टेंट टू कोरोजन, ठीक है, कोरोजन से रेजिस्टेंस होते हैं, रेजिस्टिव होते हैं। इसको ये जो यूटिलाइज किया जाता है, आपने जैसे ऑयल्स वगैरह होते हैं उसमें पैकिंग की जाती है ना, ऑयल की जो पैकिंग होती है उसमें यूज किया जाता है। गैस किट्स आप देखोगे, गैस कट्स होते हैं उसमें आपको देखोगा। या फिर आजकल जो बहुत ज्यादा चल रहा है कि आपने कुछ बर्तन इस तरीके के देखे होंगे कि उसमें आप कितनी भी चीज को गर्म कर लीजिए बस, बट उसके तलेट में कभी भी वो चीज चिपकेगी नहीं, तो उनको बोला जाता है non stick, non stick surface coated utensil, यूटेंसिल्स। ये होते हैं आपके non stick surface coated utensils. आप जो फ्राई पैन्स होते हैं उसमें क्या होता है, आप उसको किसी भी चीज को कितना गर्म कर लीजिए वो चिपका ही रहेगा। क्लियर। एक और चीज, जो जिगलर नाटा कैटलिस्ट था, मैंने जो आपको बताया था कि जो जिगलर नाटा कैटलिस्ट था उसकी वजह से ही, जो पिछले उसमें बताया था मैंने, उसकी वजह से उसको क्या मिला था, नोबेल प्राइज मिला था। क्लियर। और नोबेल प्राइज की वजह से ही क्या हुआ था, उसे 1963 में नोबेल प्राइज मिला था और वहीं उसी टाइम उसने पॉलीथीन्स प्रिपेयर किया था। क्लियर। नेक्स्ट जो डिस्कस कर रहे हैं वो डिस्कस करेंगे हम पॉलीएक्रोनाइट्राइल। पॉलीएक्रोनाइट्राइल क्या है, ये भी आपका एडिशन पॉलीमराइजेशन रिएक्शन है। ये भी किसकी प्रेजेंस में होता है, परऑक्साइड की प्रेजेंस में होता है। क्लियर। और क्या बनाता है, पॉलीएक्रोनाइट्राइल। यहाँ पे जो मोनोमर होगा वो क्या होगा, एक्रो, एक, एस, एक्राइलोनाइट्राइल होगा इसका जो मोनोमर होगा। इसका जो फॉर्मूला है वो क्या है, N C H two double bond C H C N. ये क्या है, इसका पॉलीमर है, मोनोमर है। और ये किसकी प्रेजेंस में होता है, पॉलीमराइजेशन रिएक्शन होगी, वही आपकी क्या होगी, एडिशन रिएक्शन होगी, फ्री रेडिकल मैकेनिज्म होगा। किसकी प्रेजेंस में हो रहा है, परऑक्साइड कैटलिस्ट की प्रेजेंस में रिएक्शन हो रही है। परऑक्साइड कैटलिस्ट की प्रेजेंस में ये क्या बनाएगा, C H two single bond C H, और इस सी एच के साथ क्या लग जाएगा, सी एन, और ये बहुत सारे एन नंबर्स ऑफ <clears throat> कंबाइन हो जाएंगे। इसको बोला जाता है पॉली एक्राइलो नाइट्राइल। ठीक है, और इसको हम सिंपल बोलते हैं एक्राइलो नाइट्राइल। क्लियर। तो ये मोस्टली जो प्रिपेयर किया जाता है और लॉन्स बनाते हैं, वूल्स वगैरह के आप देखो होगा, वूल्स वगैरह के और लॉन्स होते हैं, और लॉन्स होते हैं या फिर एक्रिलन्स होते हैं, एक्रिलन्स होते हैं। तो इनको हम प्रिपेयर, इनमें प्रिपेयर किया, फाइबर्स होते हैं उसमें कमर्शियली इसको यूटिलाइज किया जाता है। क्लियर। तो ये गुड रेजिस्टेंस होता है, जो एक्रिलिन होता है ये एक गुड रेजिस्टेंस होता है, इसमें ना तो कोई दाग लगता है केमिकल्स से, इंसेक्ट से या फंगाइज, कुछ नहीं लगता इसमें, इस टाइप के क्लोथ्स में। ठीक है, तो ये बहुत ज्यादा important. Okay students, I think all students like my video. Thank you and have a nice day.